नमस्कारम दोस्तों, आप देख रहे हैं cuet Pathshala, आप का बहुत बहुत स्वागत है। cuet Pathshala पे कंटिन्यूअस हम लोग ऑफिशियल, अनऑफिशियल और एनालाइज वीडियो कवर कर रहे हैं। आपके लिए वो हर एक वीडियो बनाया जा रहा है जो आपके cuet preparation से लेके काउंसलिंग तक में मदद कर रहा है। आज एक वीडियो जो है वो इसलिए बनाया जाना चाहिए जिससे आपको पता चले कि कैसे छात्र के हितों के अगेंस्ट हमारी गवर्नमेंट या जो शिक्षा विभाग से जुड़े हुए लोग हैं वो कार्य कर रहे हैं। और बेसिकली होता क्या है कि एक पुरानी कहावत है, खामोशी हम हमेशा हाँ बयां करती है। कहने का मतलब ये है कि आप किसी मुद्दे पे चुप हो या उस पे आवाज नहीं उठाते हो तो लोगों को क्या लगता है कि इसका मतलब आप उसे एक्सेप्ट करते हो, आप उससे अग्री करते हो, आप इससे सहमत हो। तो मेरा कहना है कि आप यदि सहमत नहीं हो, आपको लगता है कि नहीं ये गलत हो रहा है, तो एटलीस्ट उस पर हमें अपना एक स्टेटमेंट, अपना थोड़ा सा समय निकाल के अपनी जो प्रॉब्लम्स है वो हमें इन शिक्षा विभाग से जुड़े हुए लोगों तक पहुंचाना चाहिए। सो प्लीज इस वीडियो को लास्ट तक देखें और आपके साथ जो अन्याय हो रहा है उसको आप लोग जाने। बेसिकली बहुत सारे छात्र तो ऐसे हैं जिनको पता भी नहीं है कि भाई हमारे साथ गलत हो रहा है, और बेसिकली आपके साथ थोड़ा मोड़ा नहीं, बहुत बड़ी एक तरह से साजिश है, एक तरह से प्लानिंग है जो कि गवर्नमेंट हमारे लिए कर रही है और हमें पता भी नहीं है। आप सभी को पता होना चाहिए कि सीयूईटी जो है वो पिछले साल आया, सीयूईटी का ये दूसरा बर्थडे है। हम लोग दूसरे बर्थडे के साथ अपने बहुत कीमती पैसे जो मेहनत से कमाए हैं वो इस पर्टिकुलर सीयूईटी के थ्रू यूजीसी या NTA को दे रहे हैं। कैसे दे रहे हैं, इस मेथड को समझिए। सीयूईटी आया था एक ऐसा प्लेटफॉर्म लेकर जहां पे हम लोग एक एग्जाम देंगे और हमें विश्वविद्यालयों में एडमिशन का अलग-अलग रास्ता दिखाई देगा। लेकिन अब ये लोग हमसे सीयूईटी का पेमेंट कराते हैं as application form fill up करवा के। उसके बाद जब हम लोग पेपर दे लेते हैं तो यूनिवर्सिटीज के पास जब जाते हैं तो यूनिवर्सिटीज कहती है कि भाई अब हमें लाके फिर से पैसे दो, तभी हम आपके यहाँ आपका एडमिशन अपने यहाँ लेंगे। It means कि एडमिशन नहीं, आपका रजिस्ट्रेशन हम एक्सेप्ट करेंगे। भाई देखो, आप हमें एडमिशन देते पैसे लेते तो बात बराबर की थी, क्योंकि यहाँ पे लेन देन बराबर है। यहाँ पे एडमिशन देने की कोई गारंटी नहीं है। As a non refundable money आप हमसे ले रहे हो बिना एडमिशन दिए, ये गलत है। तो आइए इस पे हम लोग सबसे पहले एक ऑफिशियल स्टेटमेंट देखते हैं, किसका, एमजे कुमार जी का, जो कि यूजीसी के चेयरमैन है वर्तमान समय में। ठीक है, देखो ये है हमारे चैनल का ऑफिशियल पेज, आप इसके कम्युनिटी में जाइए। ठीक है, कम्युनिटी में जाएंगे तो ऊपर ही मैंने आज सुबह सुबह पोस्ट डाला हुआ है। जैसे आप इसको क्लिक करते हो तो आप देखोगे कि इसमें मैंने भी अपना एक जो कमेंट है पिन किया हुआ। बेसिकली ये मैंने इन्हीं के ट्विटर अकाउंट पे जाके अपना भी स्टेटमेंट दिया था और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिससे कि आप जाओ और आप भी अपनी प्रॉब्लम लिखो। अब प्रॉब्लम मैं आपको समझा रहा हूं, ध्यान से समझिए। प्रॉब्लम ये है कि भाई ये कह रहे हैं कि कुछ दिनों में आपका आंसर की आ जाएगा, ठीक है, कुछ दिनों में आपका आंसर की आ जाएगा। आंसर की आने के बाद आपको किसी आंसर में लगता है कि हाँ इसमें आपके मार्क्स बढ़ सकते हैं, ठीक है, आपको लगता है कि आपके मार्क्स बढ़ सकते हैं और आपको इतना कॉन्फिडेंस है, आपने उसके रेफरेंसेस चेक किए और कंफर्म हो गया कि नहीं क्वेश्चन नंबर फाइव जो है ये यूजीसी यानी NTA ने गलत दिया है और फाइनली अगर हम क्लेम करते हैं तो उसका जो भी चार पांच नंबर है वो हमें मिल सकता है। इस तरीके के अगर पूरे पेपर में चार पांच क्वेश्चन हो गए तो आप उन चार पांच क्वेश्चन को जाके क्लेम कर सकते हैं और उससे मार्क्स अपना एड ऑन करा सकते हैं पूरे मार्क्स के जो मार्क्स आए हुए हैं। लेकिन मुद्दा यह है कि आपको बस क्लेम करने के प्रोसेस तक नहीं सीमित रहना है। आपसे ये लोग लेंगे नॉन रिफंडेबल मनी, जो कि यहां पे मेंशन है, ठीक है, नॉन रिफंडेबल फी लिया जाएगा, ठीक है, चैलेंज करने के लिए। ध्यान दीजिए, ये चैलेंज आपका अगर सही साबित होता है तब तो ये पैसा आपको लगेगा चलो ठीक है, लेकिन अगर आपका चैलेंज गलत साबित होता है तो भी पैसा इन्हीं के पास रहेगा। कहने का मतलब यह है कि चाहे आपका आंसर सही क्लेम हुआ चाहे गलत क्लेम हुआ, आपका पेमेंट ये लोग ले लेंगे। सपोज एक बच्चा जो है वो चार क्वेश्चन क्लेम करता है तो चार क्वेश्चन का कम से कम ये लोग 200 पर क्वेश्चन के हिसाब से आठ सौ रुपए जो है नॉन रिफंडेबल मनी अपने पास ले लेंगे। और और सबसे बड़ी बात यह है, सपोज कि एक कोई क्वेश्चन है जो कि सबको पता चल गया कि ये क्वेश्चन तो NTA ने गलत दिया था, ठीक है, अब NTA ने उस क्वेश्चन को यूनिवर्स, यूनिवर्सलाइज करके सही नहीं एक्सेप्ट किया। जैसे कि इसमें क्या होता है कि कई सारी कैटेगरीज होती है, लाइक कि कभी-कभी क्वेश्चंस को गलत मान के सबको मार्क्स दे दिया जाता है, लेकिन NTA ने ऐसा नहीं किया, ऐसा होता है, नहीं किया। अब आपको लगता है कि नहीं एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि इसका आंसर यही होगा और आपने वही क्लिक करके आए और फाइनली आपको मार्क्स मिलना चाहिए, तो जो क्लेम करेगा, सपोज मैं तीन लोग हैं, हम लोग तीन लोग हैं, अगर मैंने क्लेम किया तो बस मुझे मार्क्स मिलेगा, बाकी के दो लोग को नहीं मिलेगा। समझ गए मेरी बात? अब उसको भी अगर उसी क्वेश्चन पे नंबर लेना है तो वो भी क्लेम करेगा सेम क्वेश्चन के लिए, तीसरा भी क्लेम करेगा सेम मार्क्स पाने के लिए। आप समझ रहे हो मेरी बात? भाई ये लोग का कहना है कि अब जाहिर सी बात है कि आपका काम था पेपर लेना, तो जाहिर सी बात है भाई जब पेपर लेना आपका काम है तो ये पूरा का पूरा डिटेलिंग करना है कि आप गलत क्वेश्चन क्यों दे रहे हो। मतलब इतनी बड़ी एजेंसी गलत क्वेश्चन देगी क्यों? मैं तो समझ रहा हूं कि आंसर चैलेंज के कंडीशंस बनने ही नहीं चाहिए एज अ प्योर करेक्टनेस के साथ अगर एग्जाम कराया जाए तो। भाई नीट एंड क्लीन का क्या मतलब होता है?
ट्रांसपेरेंसी का मतलब क्या होता है? यही होता है ना कि भाई आप ये गलत होने ही नहीं दोगे, अगर गलत होता है तो हर किसी को मार्क्स दोगे। ये कहीं लॉजिक नहीं सही लग रहा है कि एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को आप गलत अपने यहाँ एक्सेप्ट करते हो और आप रेफरेंस लेके सही उसको साबित कर, करने के लिए बोलते हो और सही साबित हो जाने पे जो बस एक बच्चा है उसको मार्क्स दे रहे हो, बाकी नहीं दे रहे हो। और इस तरीके से एक क्वेश्चन गलत करके बस एक क्वेश्चन के लिए आप लाखों रुपए कमा सकते हो और ये बस आंसर की चैलेंज करके इतना पैसा कमाने का इनका एक प्लानिंग है। ये तो पहला मुद्दा है। दूसरे मुद्दे पे चलते हैं जो कि है यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन के नाम पे। इस पे भी मैंने ट्वीट, ट्विटर, ट्वीट पे डाला और इन लोग को टैग किया। यूनिवर्सिटी के नाम पे ढाई सौ, तीन सौ, एक हजार, पंद्रह सौ इस तरीके के इन लोगों ने डीम्ड और सेंट्रल यूनिवर्सिटी और स्टेट यूनिवर्सिटी को पूरी खुली छूट दे रखी है, जो कि मुझे किसी तरीके से लॉजिक नहीं, लॉजिकली प्रूव नहीं लगता है कि यूजीसी जो है ये पूरे यूनिवर्सिटीज को क्या करता है, ऑपरेट करता है। और यूजीसी जब पूरे यूनिवर्सिटीज को ऑपरेट करता है तो रूल्स रेगुलेशन के अकॉर्डिंग इनके ऊपर एक क्या करना चाहिए, रिस्ट्रिक्शंस लगाना चाहिए कि भाई हमने पैसा ले लिया है, अब आप बिना एडमिशन के पेमेंट मत लो। जाहिर सी बात है कि हम बार बार पेमेंट क्यों करें अगर कोई बच्चा, क्योंकि आपने प्लेटफॉर्म बनाया है कि सेंट्रलाइज होगा, भाई जब हम पहले से ही डेडिकेटेड हो जाएंगे, लॉजिकली समझो कि आपने सीयूटी दिया और हम पहले से ही फिक्स हैं कि हम बस एक यूनिवर्सिटी डाल-, डालेंगे, इसलिए तो आया ही नहीं था। सीयूईटी आया था कि हम एक एग्जाम देंगे और हम लोग देश के हर एक विश्वविद्यालय में कम से कम दस पंद्रह में तो ट्राई कर ही सकते हैं, लेकिन यहां पे दस पंद्रह ट्राई करने के लिए आपके पास दस पंद्रह हजार रुपए होने चाहिए लगभग। तो ये कहां से फिर सीयूईटी यूनिवर्सल प्लेटफॉर्म कैसे हुआ? मतलब, अ, वन एग्जाम और वन एडमिशन लॉजिकली प्रूफ ही नहीं हो रहा है। मतलब ये ओ my God, क्या गधों वाला लॉजिक है ये। पहले मतलब ये चीजें एकदम समझ में नहीं आ रही है कि इतनी बड़ी एजेंसी जो है वो इस तरीके के इलॉजिकल बातें कैसे कर सकता है। How is it possible कि आपने पूरा एक ओपन प्लेटफॉर्म बनाया और एक एग्जाम लेके देश के विभिन्न विश्वविद्यालयों में एडमिशन के लिए रास्ते खोले, लेकिन रास्ते में जैसे ही आगे बढ़ते हैं फिर से गेटवे लगा हुआ है, फिर से वहां बैरिकेटिंग लगी हुई है, अब उस बैरिकेटिंग को तोड़ना है फिर आगे बढ़ना है। ये तो हुआ ही नहीं भाई। आपको इस पे चुप्पी तोड़ना पड़ेगा कि हमें कॉमन काउंसलिंग चाहिए, single payment, one exam, one payment, one admission. ये हमारा पहला उद्देश्य होना चाहिए। प्लीज आप लोग अपने ट्विटर हैंडल से, अपने सोशल मीडिया से और इस वीडियो के माध्यम से अपने हर एक दोस्त को इनिशिएट कीजिए और बोलिए कि हमें one exam, one payment, one admission चाहिए। इस तरीके के इरेगुलर, इलॉजिकल, इरेलीवेंट जो बातें हैं गवर्नमेंट की तरफ से, उसको हमें सुनना भी नहीं है भाई। हम इसलिए यहाँ पे आए ही नहीं थे cuet form डालने कि हमें बार बार पेमेंट करना पड़ेगा। और एक गरीब इंसान की मजबूरी को समझिए। हमारा देश ऐसा नहीं है कि यहाँ पे हर किसी के पास करोड़ों के अकाउंट में पैसे पड़े हुए हैं, ठीक है, तो आ, पैसे जो है वो बहुत लिमिटेड है या तो नहीं है।
तो फाइनली समझना पड़ेगा, जहां हम लोग शिक्षा फ्री करने की बात करते हैं वहां पे शिक्षा से कमाई की जा रही है, गवर्नमेंट अपने अकाउंट्स भर रहे हैं। अगर आप लोग बस NTA का कलेक्शन समझेंगे ना तो मुझे लग रहा है कई करोड़ में जाएगा। और यूजीसी एकदम चुप्पी साधी हुई है, जबकि मैं बार बार बोलता हूं कि NTA जैसे हमारे देश में कम से कम चार पांच एजेंसीज होनी चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट फिर भी बस NTA के भरोसे रहता है, क्योंकि NTA गवर्नमेंट की है, ये ऑटोनॉमस है लेकिन स्पॉन्सर्ड बाय गवर्नमेंट है। आप इसका गूगल करके देख लेना, ये एक बहुत बड़ा प्लानिंग है इन लोग का, बहुत बड़ा प्लानिंग है। तो शिक्षा में दिमाग लगा के पैसे कमाने का जो दिमाग इन्होंने आइडिया निकाला है, उससे हम लोग ठीक से परिचित नहीं हो पाए। सो फाइनली इस वीडियो में आपसे अपील करने आया हूं, रिक्वेस्ट करने आया हूं कि प्लीज इस वीडियो को शेयर करें भाई। आप अगर अपने लिए आवाज नहीं उठाओगे तो कौन उठाने आएगा भाई? जाहिर सी बात है, गरीब इंसान कहां कहां पैसे पे करेगा। मतलब सीयूटी का एप्लीकेशन का फॉर्म पे, पेमेंट करे, फिर वो दस पंद्रह यूनिवर्सिटी चूज किया है तो वहां पे जाके दस पंद्रह हजार रुपए पे करे, उसके बाद अगर दस क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो दो हजार रुपए वहां पे करे, फिर एडमिशन के टाइम पे कोर्स का जो पांच छह हजार दस हजार बीस हजार पैसा आएगा वहां पेमेंट करे। मतलब ये कितने सारे पेमेंट भाई, आपने ज्ञान एक नहीं दिया और बस पैसे ले रहे हो हमसे। सो प्लीज रिक्वेस्ट है आप सभी से कि आप लोग आवाज उठाएं, ठीक है, और ट्विटर पर जाएं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूं, बस आपको क्लिक करना है, रिट्वीट करना है, और आपके पास जो भी भावनाएं हैं आप वहां पे लिखिए कि भाई हम गरीब इंसान हैं, हमसे पैसा मत लीजिए, गरीब है अमीर है व्हाटएवर, प्लीज आप छात्र हित के नाते अपने स्वयं के लिए आप लिखो कि भाई हम फालतू पैसे कहीं नहीं देंगे, सिंपल सी बात है। सो प्लीज रिक्वेस्ट है आप सभी से। कुछ बच्चों के कमेंट आते हैं कि सर इससे क्या हो जाएगा, भाई मैं हमें मतलब क्यों क्यों नहीं बोलोगे? मतलब कोई आपके साथ शोषण कर रहा है, कोई आपके साथ इस तरीके का काम कर रहा है जो मतलब कहीं ना कहीं लॉजिकली प्रूव ही नहीं हो रहा है, फिर आप चुप क्यों रहोगे भाई? पढ़े लिखे होने का मतलब है कि गलत हो रहा है तो उस पर चुप्पी तोड़ो, उस पर बोलो। सो प्लीज रिक्वेस्ट है आप सभी से कि आप लोग ट्विटर पर जाएं और अपनी जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो उन्हें बताएं। एमजे कुमार तक जाना चाहिए, हमारे प्रधान जी तक जाना चाहिए, एजुकेशन मिनिस्ट्री तक जाना चाहिए, उन्हें समझ में आना चाहिए। और मैं सच बता रहा हूं, अगर दस पंद्रह हजार रिट्वीट हो जाए ना तो ऐसा नहीं है इन्हें नहीं समझ में आता है। आपको पहले ही पता है कि ट्विटर से बहुत कंपेनिंग की जा सकती है, प्रॉब्लम्स पहुंचाए जा सकते हैं। बस यही है कि आप लोग चुप हो जाते हो, आपको लगता है कि हाँ नहीं अरे ठीक है हो गया, बस यही हो गया, चलो जाने दो छोड़ दो। इसी की वजह से मैक्सिमम समस्याएं हमारे पास आती हैं। सो प्लीज कम से कम बोलो भाई, मोबाइल आपके हाथ में है, रिचार्ज उसमें हो ही चुका है, डेटा का पैसा जा चुका है, कुछ नहीं करना है। इस वीडियो को वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाइए और रिट्वीट मारिए, बस इत, इतना करना है। पढ़े लिखे होने बस व्हाट्सएप तक मत लिमिट रहिए, अपनी प्रॉब्लम्स को समझिए और लोगों तक पहुंचाइए कि भाई हम लोग को प्रॉब्लम है इससे।
ठीक है। सो प्लीज रिक्वेस्ट है आप सभी से कि एक, अ, अगर चेतन माइंड है तो उसका सदुपयोग करें। सो प्लीज इस वीडियो को शेयर जरूर करिए अपने दोस्तों में और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी बहुत सारी वीडियोज मैं आपको टाइम टाइम अपडेट कर रहा हूं, ठीक है। तो बिना परिणाम का उपेक्षा किए, ठीक है, आप इस पे एक्शन जरूर लें और अपनी जो भी भावनाएं हैं वो व्यक्त करें ट्विटर पे, और, अ, इस वीडियो को भी शेयर करें, टैग करें और लॉजिकली आपको करना चाहिए। मुस्कुराते रहिए, बहुत सारी शुभकामनाएं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप स्वयं का भला तो जरूर करने वाले हो आज। ओके, बहुत सारी शुभकामनाएं। हर हर महादेव।